हेलो दोस्तों अगर आप अपने कैरियर आईटी फिल्ट के अंदर बनाना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी मेरा यूट्यूब चैनल सस्क्राइब कीज़े यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब करने के लिए यूट्यूब ऑपन कीज़ेगा यहां पर सर्च बार में कीजिए सेव ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको डिस्पले हो जब भी मैं कोई भी अपनी नए वीडियो अप्लोड करू अब सस्क्राइब करने के बाद यहां पर प्लेलिस्ट पर क्लिक कीजिएगा और यहां पर विंडोस अवर 2012 की हिंदी में वीडियो देख सकते हैं जो हलो दोस्तों मेरा नाव इसेश मलिक है इस वीडियो में हम लोग Linux Operating System की Basic Configuration को डिस्कस करने वाले हैं देखे दोस्तों लास्ट वीडियो के अंदर हम लोगों ने डिस्कस किया कि Linux Operating System के अंदर हम लोग at a time 6 यूजर को लोग इन कर सकते हैं फर्स्ट यूजर को हम लोग graphical mode क के द्वारा login करते हैं और बाकि five users को हम लोग terminals के द्वारा login करते हैं टर्मिनल जिसे हम लोग Windows Operating System के अंदर command line के command prompt के नाम से जानते हैं और इन terminals को access करने के लिए आपको इन तीन keys का combination प्रेस करना होता है यह आप यहां पर देख सकते हैं फर्स्ट टर्मिनल को access करने के टर्मिनल से वापस graphical में जाना होता है तो आपको ctrl alt के साथ f1 की press करनी होती है तो इन terminals को हम लोग use कैसे करते हैं access कैसे करते हैं operate कैसे करते हैं तो अब हम लोग उसे discuss करने वाले हैं तो दोस्तों वापस मैं अपनी Linux Operating System के machine पर चलता हूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि इस टाइम पर मैं graphical mode में हूँ यानि कि मैंने यहां पर first user से login किया हुआ है तो अब मुझे second user से login करने के लिए मैं terminal की help लोगा तो terminal की help लेने के लिए मैं अपने keyboard से ctrl alt के साथ f2 की press करता हूँ ctrl alt and f2 तो आप यहां पर देख सकते हैं दोस्तों यह हमारा first terminal है और यहां पर आप देख सकते हैं कि यह है इस machine का computer name या जिसे हम लोग PC name के नाम से भी जानते हैं Linux operating system के अंदर by default हमारी machine का name जो होता है वो local host होता है और यहां पर आप देख सकते हैं login login की यहां पर आपको उस user का name provide करना है जिस user को आप इस terminal से login करना चाहते हैं तो यहां पर मैं अभी root user से login करना चाहता हूँ तो user name type करके जस्ट आप अपने keyboard से enter की press कीजिए अब installation के time पर जो आपने root user का password provide किया था वो आप यहां पर type कीजिए अपने keyboard से हमेशा ध्यान रखना दोस्तों कि जब आप root user का या किसी भी user का password provide करेंगे तो वो आपको display नहीं होगा ठीक है तो user ने password provide करने के बाद आप अपने keyboard से enter की press कीजिए तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि हमने 25th of December को 1959 पर login किया है और यह Tuesday यह day आपको show कर रहा है ठीक है इसके बाद अगर आपको किसी another user को login करना है तो उसके लिए आपको ctrl alt f3 press करना है और चाहे तो दोस्तों आप सभी terminal से same user को भी login करा सकते हैं कोई problem नहीं होती है यह से यह कोई मैटर नहीं करता है कि आप एक टर्मिनल से के विल एक ही यूजर को लोगिन करा सकते हैं और अनदर टर्मिनल से आप उस यूजर को लोगिन नहीं करा सकते हैं आप किसी भी टर्मिनल से किसी भी यूजर को लोगिन करा सकते हैं चैसे सभी टर्मिनल से आप सभी यूज सकते हैं , एस नहीं कि हम लोग सिक्वन्सली ही चलेंगे , एसा कुछ नहीं है , तो अगेन यहां पर मेरे इस तर्मिनल से वापस ग्रैफिकल मोड में जाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको Ctrl Alt के साथ F1 की प्रेस करनी पड़ेगी और जैसे आप F1 की प्रेस करते हैं आप यहां पर देख सकते हैं मैं यहां पर वापस ग्रैफिकल मोड में आ गया हूँ जिससे कि मैं अपनी मसीन को ग्रैफिकली ओप्रेट कर सकता हूँ लेकिन टर्मिनल से आप अपनी मसीन को केवल कमांड के द्वारा ही ओप्रेट कर सकते हैं दोस्तों ज्यान रख ना लाइनेक्स ओप्रेटिंग सिस्टम के अंदर हम लोग जितने भी आगे कॉन्फिग्रेशन करेंगे वो केवल कमांड के द्वारा करेंगे हम लोग ग्रैफिकली कोई भी कॉन्फिग्रेशन यूज नहीं करेंगे क्योंकि ओगनाइचिस्न में क्या होता है कि 100% वहाँ पर आपको कमांड लाइन ही ओप्रेट करने के लिए मिलता है तो हम लोग यहाँ पर ग्रैफिकली ओप्रेशन नहीं करेंग किसी भी सर्वर का या किसी भी कॉन्फिग्रेशन का उसके लिए हम लोग कमांड सी यूज करेंगे तो आगे हम लोग चलते हैं और सबसे मेन पार्ट पर चलते हैं दोस्तों आप अगर यहाँ पर देख रहे हो यह आपके सामने मैंने एक टर्मिनल ओपन किया हुआ है यूजर को लोग इन करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर एक सिंटेक्स दिखाई देगा अब इसका एक्च्वल में मिनिंग क्या है यह आप देख सकते हैं या फिर आप पीट यूजर से भी देख सकते हैं कि आपके सामने क्या सिंटेक्स आया हुआ है अब यहाँ पर इसक को explain करने लिए मैं picture पे चल रहा हूं और इसको आप ठ्यान से देख लिजेगा यहां पर और यही मैंने एक picture के द्वारा भी explain किया हुआ है तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं how to operate terminal in RHL7 देखे दोस्तों जब हम लोग root user से login कर रहे हैं तो आपके सामने यह syntax आ रहा है यादि कि root at the rate localhost दोस्तों इस symbol को हम लोग बोलते हैं tilde की then bracket close then hash इसी तरह breathe at the rate localhost tilde bracket close then dollar का sign ठीक है दोस्तों चाहे तो मैं दोबारा से आपको यहां पर दिखा भी सकता हूँ यहां पर आप देख सकते हैं यह preth user login है इस terminal से bracket के अंदर preth at the rate localhost इस symbol को हम लोग बोलते tilde bracket close then dollar के साथ-साथ अगर मैं another terminal पर जाता हूँ यहां पर up again root at the rate localhost tilde and hash तो इनका meaning क्या है actual में तो वापस picture पर चलते हैं इसको explain करने के लिए देखे दोस्तों सबसे पहले आता है यहां पर user name कि आपने current terminal से किस user को login किया हुआ है ठीक है यह आप देख सकते हैं यह सबसे पहले होता है username next होता है localhost localhost का meaning है कि हमारा computer name किस computer पर आपने किस computer name पर आपने इस user को login किया हुआ है यानि कि जिस machine पर आपने login किया हुआ है उस computer का name क्या है और दोस्तों यह जो tilde का symbol होता है दोस्तों tilde का symbol जो है वो represent करता है कि user जो user किस current working directory में अभी working है यह user की current working directory को represent करता है और दोस्तों अगर यहां पर hash का symbol आया हुआ है ऐसा कुछ नहीं है कि यह root user होगा, तभी यहाँ पर hash का symbol होगा, किसी another user पर भी hash का symbol हो सकता है hash का symbol यह represent करता है कि आपने current terminal से super user को login किया हुआ है कि इस machine पर, इस current login user को full permission है किसी भी type की editing modification करने के लिए इसी तरह आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जब एक another terminal से मैंने preet user को login कराया हुआ है और यह आप देख सकते हैं, यह preet का symbol आया हुआ है, syntax आया हुआ है preet यानिके username current terminal से आपने किस user को login किया हुआ है अब localhost यह हमारा machine name होता है, जिस पर आपने preet user को login किया हुआ है tilde का sign, tilde का sign user की current working directory को represent कर रहा है और dollar sign, ध्यान लखना दोस्तों, अगर hash का symbol आया हुआ है तो वो super user login है उस terminal से, अगर dollar का symbol आया हुआ है तो समझ लेना एक normal user है, जिसे हम लोग standard user भी बोलते हैं normal user यहनके preet user को इस machine पर एक limited permission है तो hash full super user को represent करता है, dollar एक normal user को represent करता है तो दोस्तों, I think आप इस syntax के बारे में भी अच्छी thread समझ गए होंगे अगर कोई भी problem आती है तो आप मुझे call कर सकते हैं या फिर whatsapp भी कर सकते हैं आप मुझे लुभे होंगे करता है झाल झाल